हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बढ़िया है। चलिए I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। तो आज लोग हम क्या देखेंगे कि आविंग फर्स्ट जो चैप्टर चल रहा है Knowing our numbers का, इसमें आप हम लोग देखेंगे Exercise 1.1 को देखा जाएगा। इसमें देखा जाएगा कि जितने भी क्वेश्चन है अच्छे से लगाएंगे, बढ़िया से लगाएंगे और मिल के लगाएंगे, ठीक है। आप और हम मिल के लगाएंगे। तो ठीक है, चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज है तो हम सोच रहे हैं कि एक ही वीडियो में पूरा कंप्लीट कवर हो जाए, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए NumberPHYSICS में, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों, <laughs> ठीक है। देखो क्या है, पहले पहले क्या है, the write each of the following in numerals form ना। हमको क्या करना है, इन सब नंबर्स को जो दिया है वर्ड वाला, जो वर्ड नंबर दिया है ना, इसी को हमको क्या करना है, नंबर्स में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितना है, करीब वन से लेकर एट तक है ना, एक तक है, वन से एट तक है। इसको हम फटाफट देखेंगे। और इसके बाद सेकंड वाला है write the following numbers in word in the Indian system of numeration, इसको भी हम लोग देखेंगे अच्छी तरह से, ठीक है। तो पहले चलते हैं, पहला वाला देखते हैं कि पहला वाला क्या क्या है ना। तो ये आपका वर्ड्स में है, तो इसको हम क्या करेंगे, नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो साथ रहिए, देखते रहिए, ठीक है। तो देखते हो क्या क्या करेंगे बच्चों ना, पहले क्या करेंगे, आप लोग ये पढ़े होंगे वन टेन हंड्रेड ना, जो बताए हैं अभी, अभी क्या अगले लेक्चर में ना, सब बताई तो रहे हैं स्टार्टिंग से ही, ठीक है। तो ठीक है, तो क्या करते हैं, सबसे पहले पहले हम वहाँ पे वंस लिखते हैं, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, ठीक है। फिर इसके बाद लाख, इसके बाद टेन लाख, इसके बाद करोड़, फिर टेन करोड़। इसी नंबर पे हम इसको क्या कर देंगे, लिखेंगे। और इसके बाद हम लोग बढ़िया से इसको नंबर्स में, वर्ड्स को जो दिया है उसको हम नंबर्स में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो ठीक है, पहला देखो क्या दिया है, एट थाउजेंड ट्वेल्व। तो एट थाउजेंड ट्वेल्व, तो एट क्या है यहाँ पे, थाउजेंड में है, तो एट थाउजेंड ट्वेल्व कैसे लिखेंगे देखो। हाँ, एक चीज़ और, जब डबल नंबर आए तो हमको टेन और थाउजेंड ना, जैसे हमारा थाउजेंड है और उसके बाद टेन थाउजेंड, दोनों को हम एक ही में करेंगे, ठीक है। अगर सिर्फ सिंगल वर्ड्स आया ना, सिंगल डिजिट का नंबर्स आया कोई, तो उसको हम एक ही पे लेंगे, ठीक है। यहाँ क्या दिया है, एट थाउजेंड ट्वेल्व, तो थाउजेंड वाला सेक्शन कौन सा है देखो, एट थाउजेंड क्या ट्वेल्व, ये हो गया आपका, ठीक है। एट किसमें है देखो यहाँ पे एट थाउजेंड, और ये जब यहाँ पे हंड्रेड जब दिया नहीं है उसको हम वहाँ जीरो मान लेंगे ना। ये हम बताए हैं कि जहाँ कोई अगर नहीं वर्ष कोई दिया है तो वहाँ पे हम क्या मान लेंगे बच्चों, जीरो मान लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एट जीरो ट्वेल्व हो गया, ठीक है, एट थाउजेंड ट्वेल्व, इसको हम नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा, एट थाउजेंड ट्वेल्व। तो यहाँ लिखेंगे एट थाउजेंड ट्वेल्व, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब सेकंड वाला देखते हैं क्या दिया है, सेवेंटी थाउजेंड फिफ्टी थ्री ना, सेवेंटी थाउजेंड फिफ्टी थ्री, ठीक है। यहाँ क्या कर देंगे, नोट करते चलिए बच्चों, सेवनटीन थाउजेंड ना, सेवनटीन है ना, नहीं सेवेंटी है ना, तो सेवेंटी के लिए डबल नंबर है ना, सेवेंटी में देखो डबल डिजिट का होता है, टू डिजिट का नंबर होता है, तो यहाँ का मतलब ये थाउजेंड हुआ, ये टेन थाउजेंड हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, seventeen seventeen thousand fifty three, seventeen thousand fifty three ना, सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी थ्री ऐसे कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी थ्री, तो सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी थ्री, ठीक है, ऐसे ऐसे इस पे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है भैया ना बच्चों, ठीक है। तो आगे देखते हैं, आगे है देखो इसका क्या हो जाएगा, सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी थ्री, ये आपका हो गया सेकंड वाला। इसके बाद है थर्ड वाला देखते हैं। थर्ड वाला क्या दिया है बच्चों, फाइव लैक्स ना, फाइव लैक्स ना, seven thousand four hundred six, ठीक है। फाइव लैक्स दिया है तो लैक्स वाले को सेक्शन में चलते हैं ना, लैक्स वाले, ठीक है। तो यहाँ क्या है सेवेंटी ना, सेवेंटी हो गया, और ये क्या है five lakh seven thousand four hundred six. तो फाइव लैक्स का क्या लिखेंगे, तो फाइव लैक्स वाला फाइव में रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्या आता है सेवन थाउजेंड ना, सेवन थाउजेंड है, ठीक है, सेवेंटीन नहीं है, सेवन थाउजेंड, ठीक है, सेवन थाउजेंड। तो यहाँ पे क्या है सेवन थाउजेंड भैया ना, सेवन यहाँ पे हो गया, ठीक है, सेवन यहाँ पे हो गया, five lakh seven thousand four hundred six ना, फोर हंड्रेड सिक्स, ऐसे हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। और जहाँ नहीं है वहाँ पे हम जीरो मान लेंगे, ठीक है बच्चों, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है, समझ में आया, क्लियर, ठीक है। यहाँ क्या हो गया, फाइव लैक्स हो गया, उसके बाद सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्स, देखो five lakh seven thousand four hundred six, ठीक है, फोर हंड्रेड सिक्स, यहाँ देखो फोर हंड्रेड सिक्स, ये आपका हो गया। कितना आया ये बच्चों, ये आपका आया five comma zero seven comma ना फोर जीरो सिक्स, ये इसका हो गया। इसके बाद देखो क्या है बच्चों, फाइव वाला six lakh two hundred nine ना, सिक्स लाख टू हंड्रेड नाइन, तो कितना लिखा होगा यहाँ पे, देखो इसी पे यहाँ पे भी ये भी आएगा ना, ऐसे ही देखते रहें। क्या है बच्चों, सिक्स लाख है, सिक्स लाख टू हंड्रेड ना, टू हंड्रेड यहाँ पे देखो टू हंड्रेड कितना है, two hundred nine, two hundred nine, जहाँ नहीं है वहाँ जीरो लगा डालो, उसके बाद तीन अंक पर फिर दो अंक पर कामा कर दो, ठीक है, आपका हो गया six lakh two hundred nine, ठीक है, six lakh two hundred nine, six lakh two hundred nine, समझ में आया, ठीक है। तो six lakh two hundred nine ऐसे लिख देंगे, six lakh सिक्स लाख रहेगा, तुम टू टू लिख रहे हो ना, six lakh two hundred nine, ठीक है। ऐसे यहाँ पे नंबरल्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखो क्या है, thirty lakhs eleven thousand one ना, thirty lakhs eleven thousand one ना, कितना है, thirty lakhs eleven thousand one. तो इसका ऐसे हो गया थर्टी लैक्स है। तो देखो ये जो कॉलम है ना, जब डबल नंबर आए तब यहाँ पे लिखा जाता है, जब सिंगल आए तो इसका ही लेंगे, ठीक है। ये डबल नंबर के लिए, इसके तो सिंगल ही सिंगल के लिए ही होता है ना बच्चों। तो ठीक है, चलते हैं। Six lakh two hundred nine हो गया, थर्टी लैक्स ना, तो यहाँ देखो थर्टी हो जाएगा, थर्टी थर्टी लैक्स, ठीक है, thirty lakhs eleven thousand one, eleven thousand, eleven thousand one, ठीक है। ऐसे ऐसे हम यहाँ पे राइट कर लेंगे, ठीक है बच्चों ना। देखो थर्टी क्या होगा, थर्टी लैक्स हो गया ना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इलेवन थाउजेंड, इसके बाद हंड्रेड वन हो गया, ठीक है, ठीक है बच्चों, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या हो गया इसका, thirty lakhs eleven thousand one, तो यहाँ पे थर्टी लैक्स, ठीक है, इसके बाद eleven thousand, eleven thousand one, ठीक है, हाँ इलेवन थाउजेंड वन, बढ़िया, ठीक है। अब देखते हैं आगे <clears throat> आगे क्या है आपका है सिक्स वाला ना, eight crore four lakhs twenty five ना, eight crore four lakhs twenty five, ठीक है। ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। जहाँ कोई नहीं दिक्कत हो कमेंट कर बताइए, आप लोग कमेंट करते नहीं प्यारे बच्चों, करना चाहिए ना, इससे हमको ये पता चलेगा कि हम कैसे पढ़ा रहे हैं ना। कोई दिक्कत भी हो ना, कहीं कोई भूल हो कि सर आप ऐसे में यहाँ ऐसे होगा, तो हम उसको और अच्छे तरह से भी बताएंगे ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कमेंट करना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कमेंट करना, ठीक है। आप सब्सक्राइब करिए चाहे मत करिए, उससे हमसे नहीं मतलब ना, ठीक है। अगर हम मेहनत करेंगे तो हमको तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो कुछ दिन, कभी ना कभी तो मिलता ही है। तो आप लोग सब लोग जानते हैं कि अगर मेहनत से कोई काम करे ना तो उसका फल ज़रूर मिलता है बच्चों ना। तो कमेंट करके आप लोग बताइए, ठीक है। कमेंट में आप लोग करेंगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा कि सर, तो हम सोचेंगे कि कहाँ कोई दिक्कत है, कैसे क्या है, वो हम फील करेंगे ना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए और हमारे लिए भी, ठीक है। तो ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है आपका eight crore four lakhs twenty five ना। तो देखो एट करोड़ यहाँ पे आ जाएगा इस वाले सेक्शन में, ठीक है। सिंगल वर्ड है, एट क्या है, सिंगल डिजिट का है ना ना अब वन डिजिट का है एट करोड़ फोर लैक्स ना, फोर लैक्स, ठीक है, फोर लैक्स यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक है। जहाँ कोई नंबर नहीं दिया हो, जैसे मान लेते हैं कि अब यहाँ पे जैसे मानते अगर देता फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन लैक्स ना, तो यहाँ पे वन लिखते हैं, लेकिन यहाँ से फोर दिया है, यहाँ से क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है बच्चों। तो eight crore four lakhs twenty five, eight crore four lakhs twenty twenty five, ठीक है, जहाँ कुछ नहीं वहाँ जीरो, ठीक है। एट करोड़ फोर लैक्स, ठीक है, eight crore four lakhs twenty five, तो यहाँ पे कामा लगा देंगे थ्री नंबर पे, डबल नंबर पे, यहाँ सिंगल नंबर पे, ठीक है। इंडियन सिस्टम में ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। आगे इसके बाद एक्सरसाइज के बाद आपका इंटरनेशनल आएगा, मज़े से बढ़िया से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आगे चलते हैं, देखते हैं क्या होगा, ठीक है बच्चों, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो आपका देखो क्या है, थ्री ना, ये वाला देखो कितना इंटरेस्टिंग है, three crore three lakh three thousand three hundred three ना बच्चों, कितना अच्छा क्वेश्चन है ना। तो देखते हैं ये वाला कितना आएगा, तो इसका आपका हो गया ना, ये आपका कितना था, एट करोड़ फोर लैक्स ना, एट करोड़ फोर लाख, ठीक है, eight crore four lakh twenty five ना, ट्वेंटी फाइव ना, तो ये ऐसे, ठीक है, आ, ठीक है, बढ़िया बढ़िया, ठीक है, कहीं गलती तो नहीं हुई है भैया, हम्म, कहीं गलती तो नहीं हुई है भैया लोग, क्या है देखो एट करोड़, ठीक है, एट करोड़ हो गया, फोर लाख हो गया, हो गया बच्चों, ठीक है, फिर ट्वेंटी फाइव दिया है तो ट्वेंटी फाइव यहाँ हो गया, ठीक है, ये इसका हो गया, इसका ट्वेंटी फाइव, ये इसका फोर लाख हो गया, एट करोड़, ठीक है, सही है ना, बढ़िया है, ठीक है ना, सही है, सही है, ठीक है, सही है, ठीक है। आगे देखते हैं, आपका है सिक्स वाला ना, सिक्स वाला क्या है, three crore three lakh three thousand three hundred three, ठीक है, ये देखो कितना अच्छा है। तो इसको देखते हैं कैसे होगा ना, इसको देखो कैसे होगा। तो देखो क्या दिया है, थ्री करोड़ ना, तो थ्री करोड़ से स्टार्ट है ना, डबल नंबर तो है नहीं ना, तो थ्री करोड़ थ्री लैक्स ना, three lakhs three thousand, three thousand ना, ऐसे ही है ना। देखो थ्री करोड़ हो गया, थ्री करोड़, ठीक है, इसके बाद थ्री लाख थ्री थाउजेंड हो गया, ठीक है, three thousand, three thousand three hundred ना, यही है। देखो कहाँ गया, हाँ three hundred, three hundred three ना, थ्री करोड़ ना three lakhs three thousand three hundred three, ठीक है, ठीक है, ठीक है बच्चों ना, देखो सही है, थ्री करोड़, ठीक है, three crore three lakhs three thousand three hundred three, ठीक है, क्लियर समझ में आया? बढ़िया से, बढ़िया से बच्चों पढ़िए <clears throat> और बढ़िया से रहिए, ठीक है। अब देखो लास्ट वाला क्या है, सेवनटीन करोड़ ना, सेवनटीन करोड़, ठीक है, सेवनटीन करोड़ सिक्सटी लैक्स ना थर्टी थाउजेंड फिफ्टी सेवन। ये कैसे देखो नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे ना, इसको नोट करते जाइएगा, ठीक है। अब देखो क्या है, सेवनटीन करोड़ ना, तो सेवनटीन का मतलब सेवनटीन हो गया, ठीक है, करोड़ से है तो करोड़ वाले सेक्शन के सिक्स सिक्सटी लैक्स ना, मतलब साठ लाख सिक्सटी लैक्स, ठीक है। इसके बाद सिक्सटी लैक्स थर्टी थाउजेंड ना, थर्टी थाउजेंड देखो थर्टी थाउजेंड यहाँ हो गया। इसके बाद क्या है, थर्टी थाउजेंड में फिर फिफ्टी सेवन, ठीक है, fifty thirty thousand fifty seven है, ठीक है, ठीक है, देखते हैं सेवनटीन करोड़, ठीक है, फिर सिक्सटी लाख, ठीक है, इसके बाद थर्टी थाउजेंड, ये भी सही है ना, ये भी सही है, ठीक है, इसके बाद फिफ्टी सेवन है, ठीक है। तो ऐसे हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है बच्चों। तो ठीक है, तो फर्स्ट वाला आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आया ना, क्वेश्चन नंबर वन में जितने क्वेश्चन है तो वो तो बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे सेकंड वाला क्या करा है, आगे सेकंड वाले में क्या करना है, ये नंबर्स में इसको वर्ड्स में चेंज करना है, ठीक है, इसको क्या करना है, वर्ड्स में चेंज करना है, तो ठीक है, इसको भी देखते हैं, ठीक है, नोट करते चलिए और इसको मिटा के हम सेकंड वाले पे चलते हैं, ठीक है बच्चों, बच्चों ठीक है ना, ठीक है। क्या है, write the following numbers in word in the Indian system of numeration, ठीक है, write the following numbers in word in the Indian system of numeration, ठीक है। तो यहाँ क्या करेंगे, नंबर्स को हम वर्ड्स में चेंज करेंगे ना, वर्ड्स वर्ड्स वर्ड ना, देखते हैं क्या होगा, ठीक है। पहला क्या दिया है ना, फोर टू कामा ना, तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, देखो यहाँ पे है आपका पहला नंबर है four two zero zero seven है, ठीक है, क्या है four two zero zero seven है, तो ऐसे कामा दिया है। तो देखो सेवन क्या है, वंस में आएगा सेवन, ये जीरो, ये जीरो, ये टू और ये ये आपका फोर, ठीक है। तो ये क्या हो गया, देखो फोर्टी टू थाउजेंड ना, फोर्टी टू थाउजेंड सेवन, ठीक है, ऐसे लिखेंगे बच्चों, ठीक है ना, फोर्टी टू थाउजेंड देखो फोर्टी ना, फोर्टी टू, ठीक है, फोर्टी टू, फोर्टी टू, ज़्यादा इधर इधर चल जा रहा है ना, ठीक है, इधर बढ़ जाते हैं, ठीक है, इधर बढ़ जाते हैं, क्या है ना, फोर्टी टू ना थाउजेंड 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 सेवन, ठीक है, फोर्टी टू थाउजेंड सेवन, ठीक है, ऐसे इसको लिख देंगे। अब देखो सेकंड वाला क्या है ना, समझ में आया नहीं समझ आया बच्चों? आया होगा बढ़िया से। फोर्टी फोर्टी ना फोर्टी, देखो फोर्टी फोर्टी टू है ना, देखो फोर्टी टू है, इसके बाद क्या है, ये देखो फोर्टी टू किस में है, देखो यहाँ पे थाउजेंड वाले में है, तो यहाँ क्या हो जाएगा थाउजेंड, इसके बाद क्या है सेवन ना, इसके बाद क्या बचा है सेवन बचा है, सेवन तो यूनिट में है तो यूनिट का लिखते ही नहीं है, पता है ना, सेवन का सेवन ही रहेगा, ठीक है। अब सेकेंड वाला क्या है, देखो ना बच्चों ध्यान से, ध्यान से इसको भी देख लो आप लोग, क्योंकि अगर फटाफट नहीं बताएंगे तो एक्सरसाइज इस वीडियो में कंप्लीट नहीं होगा बच्चों ना, अच्छे से बताएंगे और कंप्लीट भी करवाएंगे, ठीक है। तो यहाँ देखो क्या है ना, पहले नंबर लिख लेते हैं, क्या नंबर है भैया, four comma zero five zero four five, ठीक है, सही है, बढ़िया है, ठीक है, मस्त है। इसके बाद देखते हैं क्या है, हाँ स्टार्ट करते हैं यहाँ से, देखो यहाँ से, देखो यहाँ से फाइव है, फाइव हो गया, फोर है, फोर जीरो, फिर इसके बाद फाइव, फिर जीरो, फिर क्या है फोर। तो इसको कैसे लिखेंगे, कामा यहाँ पे, यहाँ पे कामा है, इसके बाद हो गया। तो क्या है फोर, देखो फोर लाख, फोर लाख ना, फोर लाख फाइव थाउजेंड ना, फाइव थाउजेंड, ठीक है, फाइव थाउजेंड है, इसके बाद फोर्टी फाइव ना, फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर लैक्स, ठीक है, four lakhs five thousand, five lakh four five thousand forty five, इसको ऐसे हम लिख देंगे ना, वर्ड्स में लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद देखो थर्ड वाला क्या है, थर्ड वाला देखते हैं ना क्या है, थ्री फाइव है, इसके बाद क्या है, यही तो है, देखो thirty five lakhs forty two thousand twelve, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो ऐसे इसको भी ऐसे लिख लेंगे, ठीक है ना बच्चों, कोई दिक्कत हो तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो ठीक है, देखो क्या है, थर्टी फाइव है, फोर्टी टू है, जीरो वन टू है, ठीक है। इसको कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखो आपका हो जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए, ये टू है, वन जीरो टू फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कामा दिया है और यहाँ पे कामा दिया है, ये तो देखो बच्चों क्या है, जीरो है ना, जीरो है, गोल गोल अंडा है ना, ठीक है। तो अंडा खाते हैं कि नहीं खाते हैं?
खाते होंगे ना, बहुत लोग नहीं खाते हैं, ठीक है। कोई इम्पोर्टेंट तो भी तो नहीं है ना कि खाना ज़रूरी है, ठीक है। इम्पोर्टेंट होता तो हर लोग खाते, ठीक है। अब देखो इसको लिखेंगे कैसे बच्चों ना, देखो थर्टी फाइव किस में है, हाँ सही लिखे ना भैया, इस एक हो गया, ये दो हो गया, हाँ तो थर्टी फाइव ना, थर्टी फाइव ऐसे, थर्टी फाइव लैक्स ना, फोर्टी, फोर्टी टू थाउजेंड ना, फोर्टी टू थाउजेंड ट्वेल्व, ठीक है। Thirty five lakhs forty two thousand twelve, thirty five lakhs, ठीक है, फोर्टी टू थाउजेंड ये हो गया आपका ट्वेल्व, ठीक है, ऐसे बढ़िया है। अब इसके बाद है आपका फोर्थ वाला, देखो यहाँ पे क्या है, बहुत बड़ा है, इसको भी देखते हैं इसका क्या है सिस्टम, ठीक है, इसको भी देख लेते हैं। नोट करते चलिए एकदम बढ़िया से, ऐसा नोट करिए कि आग लगा दो ना, आग लग जाएगा तो जल जाएगा पेज वो सब बढ़िया से <laughs> ठीक है। तो आग नहीं लगाना है और आग लगाना है अपने अंदर, ठीक है, जोश मतलब वो जज्बा होनी चाहिए ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, इसको लिख लेंगे पहले फोर वन जीरो, ठीक है, इसके बाद फोर जीरो है, इसके बाद सिक्स है, फिर जीरो, फिर सेवन, ठीक है, यहाँ कॉमा लगा दो, ठीक है। तो क्या है देखो सेवन किस में है, करोड़ में, तो यहाँ क्या लिख देंगे सेवन करोड़, ठीक है, सेवन करोड़ सिक्स लैक्स, ठीक है, सिक्स सिक्स लाख, ठीक है, कितना है फोर थाउजेंड, ठीक है, फोर फोर थाउजेंड कितना फोर्टीन ना, फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन, ऐसे इसको हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो ठीक है, बढ़िया समझ में आया होगा एकदम, कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अब देखते हैं, चलते हैं किस पे, क्वेश्चन नंबर थ्री पे कि क्वेश्चन करते हैं ना। अब देखते हैं थर्ड वाला, ठीक है, और एक दो क्वेश्चन और सेकंड वाले में और छूट गया था तो उसको आप लोग अच्छी तरह कर लीजिएगा ना, ठीक है, हम उसको डाल देंगे, ठीक है, वहाँ पे स्क्रीन पे डाल देंगे, आप लोग उसको कर लेना, ठीक है, दिखाएगा ऊपर ही दिखाएगा, ठीक है। तो चलते हैं इसमें देखते हैं थर्ड वाला में क्या है, वह फन फर्स्ट सेकंड तो कर लिए, कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद थर्ड फोर्थ देखते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या दिया है, इंसर्ट कामा ना, insert commas in the correct position to separated periods and write the following numbers in word ना। बताना क्या है कि जो नंबर्स लिखे गए हैं ना, ये जो नंबर्स है इसमें आपको सही ना, राइट एकदम करेक्ट आपको कामा लगाना है, ठीक है ना। इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, कॉमाज लगाना, ठीक है, नंबर्स में कहाँ कहाँ कॉमा लगेगा, तो ये तो बहुत आसान है, ठीक है।
अब देखते हैं इसमें क्या दिया है ना, पहला है क्या दिया है फोर थ्री सेवन फाइव, ठीक है। तो ये क्या है, वन से है, टेन से है, हंड्रेड और ये थाउजेंड, ठीक है, टी एच। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कॉमा लग जाएगा बस ना, क्या होगा four thousand three hundred seventy five. तो आप लोग जानते हैं इंडियन वाले सिस्टम में क्या होता है, लास्ट से थ्री डिजिट के बाद ही लगता है, इसके बाद डबल डबल डिजिट पे लगता है ना करोड़ तक, ठीक है, ठीक है ना भैया। तो यहाँ टेन थाउजेंड है, इसके बाद क्या हो थाउजेंड है, फिर टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड, फिर करोड़ लाख, फिर टेन लाख, ठीक है, फिर करोड़, फिर टेन करोड़। तो यहाँ पे जब भी देखते हैं लास्ट में हमेशा थ्री नंबर पे, यहाँ पे फिर उसके बाद डबल डबल नंबर पे, ऐसे इसको इंडियन वाले सिस्टम पे, इंडियन सिस्टम पे कॉमा जैसे ही लगाते हैं, ठीक है। तो बहुत आसान है ये, तो फटाफट कर सकते हैं, ठीक है, तो कर सकते हैं बढ़िया से। तो यहाँ पे देखो लगाएंगे कैसे कॉमाज ना, अब यहाँ दिया क्या है, फोर है, थ्री है, सेवन फाइव है, तो थ्री नंबर के बाद यहाँ कॉमा लगा लेंगे ना, ये आपका सही है, ठीक है। यहाँ आप कॉमा लगा लेंगे, ये आपका सही हो गया। अब सेकेंड वाला देखते हैं, थ्री नंबर के छोड़ करके फिर यहाँ पे दो नंबर हो गया ना, तो twenty four thousand seven hundred ninety eight, ठीक है। यहाँ कितना था four thousand three hundred seventy five, यहाँ twenty four thousand seven hundred ninety eight ना। यहाँ लास्ट से थ्री डिजिट पे लगाएंगे, उसके बाद डबल डबल डिजिट पे ना। अब देखते हैं थर्ड वाले देखते हैं, यहाँ देखो क्या है, कामा थ्री नंबर पे लगाएंगे, फिर डबल नंबर पे। यहाँ सिंगल बच गया तो सिंगल ही रहेगा, अगर डबल होता तो वो भी डबल हो जाता ना, अगर सिंगल यहाँ बच गया तो सिंगल ही रहता। ये क्या पढ़ेंगे कैसे, एट लाख ना, एक lakh fifty seven fifty seven thousand three hundred sixty seven, ठीक है। तो यहाँ पे जो दिया है एट है, फाइव सेवन थ्री सिक्स सेवन है, ठीक है। यहाँ थ्री नंबर पे, यहाँ डबल नंबर पे, ठीक है। अगर आप पे और आता हो तो डबल नंबर पे भी होता, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं है ना, तो यहाँ पे एक ही नंबर पे लगाएंगे कॉमर्स, ठीक है। तो eight lakhs fifty seven thousand three hundred sixty seven, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं फोर्थ वाला, यहाँ देखो कितना है ना, फोर्थ वाला देखते हैं क्या दिया है। यहाँ पे देखो नाइन है, zero five zero seven eight four. यहाँ पे भी क्या करेंगे, थ्री नंबर पे या डबल डबल नंबर पे, ठीक है, थ्री नंबर पे, उसके बाद डबल डबल नंबर पे बच्चों यहाँ पे कॉमर्स लगा लेंगे, ठीक है। सेवन हंड्रेड एट्टी फोर और ये कितना है, फिफ्टी थाउजेंड है, फिफ्टीन थाउजेंड, इसके बाद ये क्या है, नाइन्टी लाख है, ठीक है। तो ऐसे ये क्या हो जाएगा, कामा यहाँ पे कितना पढ़ा जाएगा, इसको रीड कैसे करेंगे बताओ बच्चों, प्यारे बच्चों बताओ नो। ये देखो क्या है, नाइन्टी, नाइन्टी क्या है, लाख है, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड है, सेवन हंड्रेड एट्टी फोर, ठीक है। इसको ऐसे रीड करेंगे, ठीक है ना। अब देखो इस वाले नंबर पर चलते हैं, फाइव वाले पर कामा कहाँ कहाँ लगता है ये सब बता दिए हैं। यहाँ देखो कामा यहाँ लगेगा, इसका कामा यहाँ पे और यहाँ पे लगेगा, और इसका कामा कहाँ लगेगा, तीन नंबर से जब भी स्टार्ट करेंगे पीछे से ना बच्चों, पीछे से पीछे से फ़ायदा होता है, ठीक है, सही होता है। तो यहाँ पर कितना दिया number, one zero one zero five six zero seven. तो थ्री नंबर कामा, यहाँ डबल नंबर पे, फिर डबल नंबर पे। इसको कैसे रीड करेंगे, यहाँ देखो वन करोड़ ना, वन करोड़, वन करोड़ वन लाख ना, वन करोड़ one lakh five thousand six hundred seven, ठीक है। इसको ऐसे रीड करेंगे, one crore one lakh five thousand six hundred seven, ठीक है। तो इसका काम ऐसे लग जाएगा ना, वन करोड़ वन लाख ना फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेवन। अब बड़े वाले नंबर चलते हैं, इस वाले पर ना, ये सिक्स वाले पर देखते हैं कितना होगा कैसे ना। मज़ा आता है मैथ पढ़ने में बच्चों, बस पढ़ा करिए, एक बार लग जाएंगे ना, जिस दिन एक बार मैथ से अगर बढ़िया से अगर चाह लेंगे ना, तो वो खुद आपको नहीं छोड़ेगा, ये जान लेना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितना है, वन जीरो, फिर एक और जीरो, दो जीरो, दो जीरो सेवन, थ्री नंबर पे डबल नंबर पे ना, ऐसे कामा लगा लेंगे। यहाँ पे थ्री नंबर पे फिर डबल डबल और सिंगल बच जाए तो उसको वैसे ही छोड़ देना, ठीक है बच्चों। तो इसको कैसे रीड करेंगे, देखो ना, ये कितना है वन, तो वन क्या है यहाँ पे बच्चों, वन है आपका वन करोड़ सेवन ना। देखो कैसे, ये देखो करोड़ में आएगा, ये वाला जो आता है लाख में आता है, ये आपका थाउजेंड में आता है, ये आपका वही ना क्या है, वही आपको होगा। देखो हंड्रेड टेन वाला, तो हंड्रेड हो गया ये, ये टेन, ये वन, ठीक है। तो ये देखो वन करोड़ और उसके बाद कुछ नहीं है, जीरो जीरो, तो सीधा पढ़ेंगे क्या, वन करोड़ सेवन, ऐसे रीड करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं सेवन वाला, ठीक है बच्चों, सेवन वाला देखते हैं इसका कामा कैसे लगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आया होगा। ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया कामा, ठीक है। अब देखते हैं फोर्थ वाले, हाँ सिक्स सेवन वाले में देखते हैं कैसे ये है, ठीक है बच्चों। इसको देखो क्या करेंगे, नाइन वन जीरो है, one zero seven one zero four, ठीक है बच्चों, प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे थ्री नंबर पे, फिर डबल नंबर पे, डबल नंबर पे, ठीक है। तो ये कितना है नाइन्टी वन ना, नाइन्टी वन क्या है करोड़ one lakh seven thousand one hundred four, इसको ऐसे रीड करेंगे, ठीक है। कितना नाइन्टी, नाइन्टी बोलो हमारे साथ, <laughs> ठीक है, नाइन्टी वन करोड़ वन लाख, ठीक है, सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड फोर, इसको ऐसे लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ काम यहाँ लग गया, यहाँ लग गया और यहाँ लग गया, ठीक है। अब देखते हैं क्या है, थर्ड वाला कंप्लीट हो गया। अब फोर्थ वाले पे देखते हैं, फोर्थ वाला क्या कह रहा है। फोर्थ वाला कह रहा है कि write each of the following in expanded notation ना, एक्सपेंडेड किसी नंबर को फैला दो ना, ठीक है। आपको क्या करना है, एक्सपेंड करना है इसको ना, खींचना है, बड़ा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, समझ में आ गया होगा ना अच्छी तरह से। अब देखते हैं इस वाले को, ठीक है, ऊपर रेस कर दे रहे हैं, उसको नोट कर लेना आप लोग।
ये आपका जो एक्सरसाइज चल रहा है, ये आपका RD sharma जो हैं भैया ना, अंकल जी जो हैं, सर जी हैं, जो भी हैं, उनकी बुक से हम बता रहे हैं, ठीक है। तो ठीक है, चलते हैं आगे। Write each of the following in expanded notation, ठीक है। तो वैसे बुक कोई भी हो ना, सीखने वाला बस सही होना चाहिए ना। अगर सीख लिया कोई एक बुक से तो कुछ भी कर सकता है ना, कुछ भी जान सकता है, पढ़ सकता है, ठीक है। हाँ ठीक है, तो देखो write each of the following in the expanded notation. तो क्या है पहले थ्री जीरो फाइव सेवन, ठीक है। तो थ्री जीरो फाइव सेवन को क्या करेंगे, कितने नंबर पे ये है, देखो कॉमा कर दिए, ठीक है। थ्री नंबर पे कॉमा कर देंगे तो ये थ्री नंबर की क्या है, वन है, टेन है, हंड्रेड है, ये आपका थाउजेंड है। तो क्या होगा, थ्री इंटू थाउजेंड, ठीक है बच्चों। थ्री कौन से प्लेस पे है, थाउजेंड प्लेस पे है, ठीक है। इसके बाद प्लस जीरो इंटू कितने पे, जीरो कितने प्लेस पे है, हंड्रेड पोजीशन पे है, तो यहाँ हंड्रेड हो गया। प्लस फाइव कितने पोजीशन पे है, फाइव है आपका टेन पोजीशन पे, फाइव इंटू टेन हो गया। सेवन कितने पोजीशन पे है, सेवन है वन पोजीशन पे, तो ये इसका ये हो गया। इसका एक्सपेंडेड फॉर्म कितना होगा, थ्री ट्रिपल जीरो, यहाँ पे डबल जीरो ना, प्लस यहाँ कितना फाइव जीरो, यहाँ पे सेवन, ये इसका एक्सपेंडेड हो गया ना। इस नंबर का ये क्या हो गया, एक्सपेंडेड फॉर्म हो गया, ठीक है। एक्सपेंडेड फॉर्म या एक्सपेंडेड नोटेशन भी, ठीक है, ऐसे इसको करेंगे। तो ठीक है, समझ में आया होगा बढ़िया से। अब देखते हैं सेकंड वाला ना, वन टू थ्री फोर फाइव। तो वन टू थ्री फोर फाइव को कैसे लगाएंगे बच्चों, देखो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो one two three four five, one कितने प्लेस पे है, पहले यहाँ पे कॉमा लगा लो ना, डबल नंबर पे, ठीक है, डबल नंबर पे है, ठीक है। इसको ऐसे लिख दो ना, आसान रहेगा, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड फिर टेन थाउजेंड, ठीक है। वन कितने प्लेस पे है, टेन थाउजेंड, तो टेन हो गया, थाउजेंड मतलब तीन जीरो, ठीक है। वन कितने प्लेस पे है, टेन थाउजेंड, देखो ये टेन थाउजेंड है ना, कितना है टेन थाउजेंड, ठीक है। वन कितने प्लेस पे, टेन थाउजेंड, और टू कितने प्लेस पे है, सिर्फ थाउजेंड ना, कि सिर्फ क्या है थाउजेंड पे है, ठीक है। और थ्री कितने प्लेस पे है, थ्री हंड्रेड, देखो थ्री हंड्रेड पोजीशन पे ना, और टू क्या था थाउजेंड पे, और वन क्या था टेन टेन थाउजेंड पे, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री कितने पोजीशन पे, हंड्रेड, तो यहाँ कितना कर देंगे हंड्रेड, ठीक है। अब इसके बाद फोर कितने पोजीशन पे है, फोर है आपका टेन पोजीशन पे, ठीक है बच्चों। अब यहाँ फाइव कितने पे है, फाइव है वन पोजीशन पे। तो इसको कैसे क्या करेंगे, देखो ये पूरा तो यही रहेगा ना, टेन थाउजेंड, ठीक है, प्लस ये कितना है टू थाउजेंड, ठीक है। इसके बाद ना इसको ऐसे भी लिख सकते थे ना, डबल नंबर पूरा ले लो ना, ट्वेंटी ट्वेल्व थाउजेंड ना थ्री हंड्रेड, ऐसे भी इसको लिख सकते हैं डबल नंबर लेकर के, ठीक है। ये भी सही है वो भी सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बच्चों, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे टू, इसका हो गया आपका थ्री हंड्रेड, और इसको यहाँ पे हम लिख देंगे फोर्टी, यहाँ पे हो जाएगा फाइव, ठीक है। इसको हम ऐसे नोटेशन करेंगे, ठीक है बच्चों। अब चलते हैं आगे वाले पे। आगे वाला क्या कह रहा है, आगे वाला है आपका, आगे वाला है, ठीक है, ठीक है बच्चों, हाँ ठीक है। तो इसको एक्सपेंड करने के बाद ऐसे मिला। तो आगे हम देखते हैं, आगे है आपका कौन सा, ये देखो पहला हो गया, सेकंड हो गया, अब इसके बाद थर्ड है और फोर्थ है ना, दो और है, उसको भी देख लेते हैं, ठीक है, उसको भी देख लेते हैं भैया कैसे क्या है ना, ठीक है ना भैया। तो देखो थर्ड वाला क्या दिया है बच्चों, थर्ड वाला है वन जीरो टू जीरो फाइव, ठीक है। ये कितने पोजीशन पे है, वन से है, टेन है, हंड्रेड है, फिर इसके बाद टेन है, थाउजेंड में है, फिर टेन थाउजेंड है, ठीक है, टेन थाउजेंड, वन क्या है टेन थाउजेंड, तो वन कितने पे है टेन थाउजेंड, तो यहाँ पे टेन थाउजेंड कर दिए, ठीक है, प्लस अब जीरो कितना पे है, थाउजेंड प्लेस पे है, तो यहाँ पे थाउजेंड कर दिए, ठीक है। अब इसके बाद, अब इसके बाद टू क्या है, टू क्या है हंड्रेड पे है, तो यहाँ पे हंड्रेड कर दिए। इसके बाद टेन कितना है, हाँ जीरो कितना है, टेन पोजीशन पे है, तो टेन हो गया। अब फाइव कितने पोजीशन पे है, वन पोजीशन पे ना, तो ये हमारा क्या हो गया, एक्सपेंडेड फॉर्म हो गया, ठीक है, एक्सपेंडेड नोटेशन, ठीक है। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, इसको वन में कोई भी नंबर ना, कोई नंबर बच्चों, कोई भी नंबर हो, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही नंबर आता है, और कोई नंबर अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरा जीरो आ जाता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है, थ्री फोर हो गया, और यहाँ पे देखो कितना है, जीरो हो जाएगा ना, एक जीरो लिखो चाहे तीन जीरो लिखो सेम ही होगा, ठीक है। अब इसके बाद टू का हंड्रेड करेंगे तो कितना होगा, टू हंड्रेड, और टेन का जीरो करेंगे जीरो, यहाँ करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, तो इसका एक्सपेंडेड नोटेशन ये हो जाएगा, ठीक है बच्चों। नो क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं सर, चलते रहिए, बढ़िया आ रहा है पढ़ने में, मज़ा आ रहा है, ठीक है। तो मज़ा लेने के लिए तो पढ़ाते हैं ना, ठीक है। हमारे क्लास में कभी बोरिंग नहीं होंगे, मज़े से पढ़ेंगे और मस्त से, कोई दिक्कत हो तो आप लोग बताइएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं फोर्थ वाला ना, फोर्थ वाला देखो क्या कह रहा है कि टू थ्री है हम और फाइव जीरो भी हैं और सिक्स जीरो लेकर बैठे हैं ना, हमको कैसे खींच के तानोगे ना। तो देखो हम इसको कैसे खींचेंगे, देखो यहाँ पे कॉमा कर दें, यहाँ पे भी कॉमा हो गया, ठीक है, डबल नंबर पे। तो ये देखो क्या है, ये आपका वंस है, ये आपका टेन है, ये आपका हंड्रेड, ये आपका थाउजेंड है, ये आपका टेन थाउजेंड है ना, टेन थाउजेंड है, ये आपका लाख है, ठीक है। ठीक है बच्चों, बस ये एक्सपेंड करने के लिए आपको ये पता होना चाहिए पोजीशन वैल्यू, ठीक है, कि अगर वो इस पोजीशन पे है तो उसका वहाँ पे जीरो कितना होता है, ठीक है। तो ये आपको लर्न करना पड़ेगा बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे वंस हो गया, टेंस हो गया, हंड्रेड हो गया, ठीक है, फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर लाख हो गया। टू कितने पे है, लाख पे है, तो एक लाख में कितना जीरो, फाइव जीरो ना, वन लाख में कितना जीरो होता है बच्चों, फाइव जीरो होता है, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री है, थ्री क्या है, टेन थाउजेंड में टेन थाउजेंड कितना जीरो, चार जीरो, ठीक है। अब इसके बाद कितना है, फाइव, फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड में कितना हो जाएगा, थाउजेंड कितना जीरो, थ्री जीरो, ठीक है। अब इसके बाद हंड्रेड जीरो, जीरो में कितना आएगा, हंड्रेड का जीरो, डबल जीरो। अब इसके बाद आगे क्या है, सिक्स क्या है, सिक्स में कितना है, टेन है, तो टेन में कितना जीरो, वन जीरो। इसके बाद जीरो, तो जीरो का इंटू वन ही कर देंगे ना। अब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना यहाँ पे, ठीक है, जैसे आगे ही बताए हैं, ये वाला लाइन बताए हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा देख लो, ऊपर लिख दे रहे हैं ना, ऊपर लिख दे रहे हैं, आप लोग इसको नोट कर लेना। ये हो जाएगा टू कितना जीरो, फाइव जीरो ना, फिर प्लस थ्री कितना जीरो बच्चों, फोर जीरो, फिर इसके बाद फाइव कितना जीरो, थ्री जीरो, फिर इसके बाद कितना जीरो, डबल जीरो, क्योंकि डबल जीरो में करेंगे, ठीक है। यहाँ कितना हो जाएगा सिक्स वन जीरो ना, सिक्स वन जीरो, इसके बाद जीरो। ये इसका एक्सपेंडेड नोटेशन है, ठीक है। क्लियर बच्चों, अच्छी तरह समझ में आया, बढ़िया सा आया होगा ना। अब चलते हैं, कौन सा था ये फोर, अब फाइव सिक्स देखते हैं, ठीक है। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं, उसको भी कंप्लीट करेंगे बढ़िया से। अब देखेंगे फाइव वाला क्वेश्चन और सिक्स वाला क्वेश्चन, इसको देखो क्या करते हैं, देखो क्या कहा है, ठीक है, क्या कहा है, ठीक है, इसको देखेंगे, ठीक है। तो देखो इसमें क्या बोला है कि राइट द करस्पॉन्डिंग न्यूमरल ना, numeral for each the following of the following, ठीक है। इसमें क्या कहा है कि जो, जो नंबर्स यहाँ जो दिए हैं ना, इसको हम करस्पॉन्डिंग किसमें करते हैं, नंबर्स में करेंगे कन्वर्ट ना, नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। जो यहाँ पे जो दिया है एक्सपेंडेड जो फॉर्म है, इसको नंबर्स में कर करके उसको हम कॉमर्स भी लगा देंगे, ठीक है, तो वो आपका नंबर्स में हो जाएगा, ठीक है। तो यही हम इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव में और सिक्स में क्या है, प्लेस वैल्यू बताना है ना, डिजिट फोर का ना, जैसे यहाँ पे यहाँ फोर है और इसमें यहाँ फोर है, तो इस फोर का हमको क्या बताना है, प्लेस वैल्यू बताना है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसको हम नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है।
तो देखो बच्चों ना क्या है, देखो यहाँ देखो सेवन इंटू ना, पहला क्वेश्चन है, पहला है टेन थाउजेंड दिया है ना, तो सेवन देखो तो यहाँ क्या लिख देंगे, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ना, यहाँ पे करोड़ लिख देंगे ना, टेन करोड़, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ करोड़, यहाँ पे टेन लाख, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ लाख, अब इसके बाद थाउजेंड ना, टेन थाउजेंड, ठीक है, इसके बाद सिर्फ थाउजेंड, फिर वन, फिर हाँ वन नहीं ना हंड्रेड, फिर टेन, फिर वन, ठीक है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे टेन करोड़, करोड़, टेन लाख, लाख, टेन लाख, टेन थाउजेंड, फिर थाउजेंड, हंड्रेड, फिर टेन, फिर वन, ठीक है। तो सबसे पहले इसी पे हम क्या कर देंगे, देख लेंगे। तो ये पोजीशन देखो क्या बता रहा है यहाँ पे बच्चों, सेवन इंटू कितना है यहाँ पे ना, टेन थाउजेंड है ना, मतलब ये कितना हो जाएगा सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो सेवेंटी थाउजेंड किस में आएगा, यहाँ पे आएगा ना, ये यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है, सेवेंटी थाउजेंड, टेन थाउजेंड का प्लेस है ना, यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड हो गया। अब इसके बाद कितना है टू ना, इसके बाद टू थाउजेंड है ना, टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड कहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा ना, ये सेवेंटी थाउजेंड हो गया, ये टू थाउजेंड हो गया। अब इसके बाद फाइव क्या है, फाइव हंड्रेड पे है, तो यहाँ क्या लिख देंगे, फाइव हंड्रेड पे है। और इसके बाद कितना नाइन टेंस में है, और इसके बाद सिक्स वंस में है, बस ऐसे इसको लिख लेंगे, ठीक है, समझ आ गया। यहाँ देखो यह ये जो जीरो बताता है ना, जो जीरो है वन वाला, ये सब ये सब आपका पोजीशन बताता है। ये नाइन कहाँ पे है, सिक्स कहाँ पे है, फाइव कहाँ पे है, टू कहाँ पे है, सेवन कहाँ पे है ना। तो ये जो जीरोज है वन थाउजेंड ना, ten thousand, one thousand, hundred, ten, ये आपका पोजीशन बताना बताता है। तो पोजीशन आपका दिया है, बस उसी के अनुसार उसी के अकॉर्डिंग क्या करना है, उसको वहाँ पे सेट कर देना, आपका नंबर्स फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इसको देखो एक चीज़ और है, आप क्या कर दें कि सबको मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो, तब भी आपका नंबर आएगा, लेकिन वो टाइम ज़्यादा लगेगा। आप डायरेक्ट इस पर ऐसे लिख करके आप फटाफट उस पर लिख करके आप उसमें नोट कर सकते हैं, ठीक है, राइट कर सकते हैं। तो इसलिए इसको कौन सा नंबर हो गया अपना, थ्री नंबर, यहाँ पे सेवेंटी टू ना, तो सेवेंटी टू था, seventy two thousand five hundred ninety six, ठीक है, ये हमारा पहला हो गया। इसको हम कैसे डिनोट करेंगे, seven two comma five nine six, ठीक है। अब इसका कितना होगा, अब ये कितना दिया है, देखो ये कितना है, कितना जीरो है, देखो one two three four five, five zero किस में होते हैं बच्चों, फाइव जीरो वन लैक्स में होते हैं, ठीक है। यहाँ कितना है फोर लैक्स, यहाँ कितना है फाइव, फाइव कितना है five hundred one hundred seven, ठीक है। ऐसे इसको क्या करेंगे, four lakhs five five thousand one hundred seven, इसको हम ऐसे लिख लेंगे इस पर, ठीक है।
तो इसको अगर डायरेक्ट लिखेंगे, देखो बच्चों डायरेक्ट लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा, देखो सेवन हो गया, ठीक है, सेवन हो गया। अब देखो यहाँ क्या है, फाइव हंड्रेड है ना, सॉरी फाइव थाउजेंड से, मतलब इस थाउजेंड से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे देखो ना, अगर समझ में आ रहा ठीक है तब इसको इस सिस्टम से बताएं, नहीं तो यहाँ धड़ा धड़ा आप फटाफट <laughs> सॉरी इस पर आप फटाफट रख लीजिए, उसके बाद आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं इस पर ना, इसी पे देख लेते हैं, आसान रहेगा आप लोगों के लिए ना। देखें यहाँ कितना है, फोर क्या है, लाख से है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, फोर लाख हो गया। इसके बाद कितना है, फाइव थाउजेंड, तो यहाँ क्या लिख देंगे, फाइव थाउजेंड, सिर्फ वन नंबर है ना, वन डिजिट का है, ठीक है। इसके बाद क्या है, वन हंड्रेड, तो यहाँ पे वन हंड्रेड हो गया, फिर सेवन, फिर यहाँ पे सेवन हो गया। जहाँ नहीं है वहाँ आप जीरो लगा सकते हैं। तो यहाँ थ्री नंबर पे हो गया, डबल नंबर, ठीक है। तो देखो ऐसे कितना आसानी से निकल गया ना, बहुत आसानी से पता चल गया कि ऐसे ऐसे रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, four comma zero five comma one zero seven, ये आप ऐसे इसका लिख लेंगे। अब इसका कितना होगा ना, ये कितने अंक पे है, देखो one two three four five six, six zero है, तो सिक्स जीरो किस में होता है, टेन लाख में होता है ना बच्चों। ये यही तो आपको याद करना है, इसी इसी को आपको नोट करना, लर्न करना। अगर ये लर्न हो गया तो आप इसको अच्छी तरह से लगा सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कितना है ना, यहाँ पे हो जाएगा कितना, एट, क्योंकि यहाँ पे एट्टी थाउजेंड हो जाए, एट्टी लाख है ना। देखो eight one two three four five six, तो सिक्स जीरो पे हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद कितना है, थ्री थाउजेंड है, तो थ्री यहाँ पे हो जाएगा, थाउजेंड हो गया, ठीक है। अब इसके बाद सिक्स, तो यहाँ यहाँ पे हो जाएगा। जहाँ नहीं है बच्चों वहाँ जीरो डिनोट कर दीजिए। अब इसके बाद कामा लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऐसे हम इसको अच्छी तरह से निकाल सकते हैं ना, फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका कितना हो जाएगा बच्चों, eight zero comma zero three comma zero zero six, ठीक है। I hope अच्छी तरह से समझ में आता होगा आप लोगों को बच्चों, ठीक है। अगर नहीं आता तो कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ देखते हैं फोर्थ वाले में कितना है, one two three four five six seven ना, तो सेवन जीरो किस में होते हैं, सेवन जीरो वन करोड़ में होते हैं ना, वन करोड़ में, ठीक है। और जो अगर एट जीरो होगा तो वो टेन करोड़ हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। तो ठीक है, तो कौन सा हुआ, लास्ट वाला है, ठीक है। यहाँ देखते हैं कितना है, यहाँ पे इसको डिनोट कर दे रहे हैं, इसको मिटा दे रहे हैं ऊपर, इसी पर डिनोट करके आप देखिए मज़ा आएगा लगाने में। अब देखो कितना है, फाइव नो, फाइव करोड़, यहाँ पे फाइव हो गया, ये यहाँ पे नो, ये यहाँ पे इसके सामने, ठीक है। One two three four five six seven, कैसे इसे ऊपर चलेगा, देखो one two three four five six seven, ऐसे ही पता कर सकते हैं ना कितने नंबर जीरो आएगा, ठीक है बच्चों, ये भी है तरीका। और यहाँ पे देखो कितना सेवन इंटू कितना zero, one two three four five six ना, तो यहाँ कितना है seven, one two three four five six, ठीक है। यहाँ पे कितना है, यहाँ पे कितना था फाइव करोड़ था, यहाँ पे क्या है सेवन, कितना है सेवन सेवेंटी लाख है ना। देखो यहाँ पे सिक्स जीरो है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवेंटी लाख हो गया। इसके बाद कितना है एट ट्रिपल जीरो, तो कहाँ जीरो होगा एट थाउजेंड कहाँ पे है, एट थाउजेंड यहाँ पे है, ठीक है। इसके बाद एट थाउजेंड यहाँ पे हो गया, फिर इसके बाद nine hundred four, nine ten कहाँ पे है, नाइन टेन यहाँ पे है और यहाँ पे फोर है, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो हो गया आपका, ठीक है। तो इसको क्या पढ़ेंगे ऐसे फाइव करोड़ सेवेंटी लाख एट थाउजेंड नाइन्टी फोर, तो इसको हम ऐसे कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। ठीक है, समझ में आया? एक बार और बता दें बच्चों, ना बता दें, चलो ठीक है, एक बार और देख लीजिए, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, बहुत ध्यान से ना, पहले आप क्या करेंगे इस जीरो को काउंट करेंगे कितना जीरो है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले आपको लर्न होना चाहिए ना, इतना जीरो किस स्थान पे किस प्लेस पे आता है ना, इसका प्लेस वैल्यू कितना है, ठीक है। तो इसका पहले इस पोजीशन को देखेंगे one two three four five six seven ना, तो अब सेवन जो जीरो होते हैं वो किस पोजीशन पे होते हैं ना, तो वो जो पोजीशन होगा वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो पोजीशन आपको कितने पे आएगा, सेवन है जीरो, तो ये करोड़ करोड़ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो कितना इसके साथ सेवन के साथ कितना है, one two three four five six ना। अब सिक्स जीरो कौन से प्लेस पोजीशन वैल्यू पे होते हैं, तो सिक्स जीरो आपका किसमें होता है, देखो सिक्स जीरो आपका होगा टेन लाख वाले पे ना, कौन से वाले पे होगा, टेन लाख वाले पे होता है, ठीक है। तो वहाँ आपने क्या कर दिया, यहाँ सेवेंटी कर दिया, टेन लाख पे सेवन कर दिया, इसके बाद टेन लाख वाला हो गया। अब इसके बाद कितना है, एट थाउजेंड है। अब इस एट थाउजेंड कहाँ लिखेंगे, एट थाउजेंड वाले पे लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो ट्रिपल जीरो है तो एट थाउजेंड वाले पे लिख देंगे। इसके बाद नाइन इंटू टेन है, मतलब नाइन क्या टेन पोजीशन पे है, तो हमने क्या कर दिया, नाइन को टेन पोजीशन कर दिया, और फोर सिंगल था उसको तो वन कर दिया, ठीक है। और इसके बाद इस नंबर को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, तो इस नंबर को हमने यहाँ पे डिनोट कर दिया। अब फाइव करोड़ फिर सेवेंटी लाख, ठीक है, एट थाउजेंड नाइन्टी फोर, ठीक है, क्लियर, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं सिक्स वाला ना, ऊपर हम रेज करने जा रहे हैं इसको, ठीक है, नोट कर लेना, ठीक है, नोट कर लीजिए। अब देखते हैं आगे, आगे सिक्स वाला, ठीक है बच्चों, आगे जो देखते हैं सिक्स वाला कि सिक्स वाला क्या है।
सिक्स वाले में बताना है आपको प्लेस वैल्यू, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, इसी जो नंबर है, ये जो नंबर है, इसी नंबर को हम इधर लिख दे रहे हैं ना, इसी से पता चल जाएगा कि ये नंबर कौन से प्लेस पे है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, पहला क्या है, सेवन फोर है, फिर नाइन एट, इसके बाद थ्री वन सिक्स जीरो ना। तो ये आपका वंस हो गया, ये टेन हो गया, ये हंड्रेड हो गया, ठीक है। और इसके बाद ये थाउजेंड हो गया, ये टेन थाउजेंड हो गया, ठीक है, ये लाख हो गया, ये टेन लाख हो गया, ये आपका करोड़ हो गया, ठीक है। अब हमें बताना किसका प्लेस वैल्यू, फोर का। तो फोर का कितना हो जाएगा, फोर कौन कौन से पोजीशन पे है ना, यहाँ पे लिख देंगे पोजीशन वैल्यू, ठीक है, पोजीशन वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं ना। तो फोर पोजीशन वैल्यू कितना है, देखो कितना है, टेन लाख है, तो यहाँ टेन लाख है ना, यहाँ क्या इतना है, टेन लाख से, ठीक है। तो टेन लाख को क्या लिख सकते हैं, कितना जीरो होता है टेन लाख में, कितना, सिक्स जीरो, ठीक है बच्चों, ये हमेशा लर्न रहना चाहिए, ठीक है। अब इसी में हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हमारा इसका प्लेस वैल्यू निकल आएगा, ठीक है, ठीक है, क्लियर। ऐसे इसको हम निकाल सकते हैं। पहले क्या करेंगे, आप ऐसे डिनोट कर देंगे नंबर के ऊपर, ठीक है। इंडियन प्लेस वैल्यू का जो है, ये इंडियन सिस्टम का न्यूमरेशन वाला सिस्टम है जो, इसे डिनोट करके आप जिसका निकालना चाहें उसका आप ईजिली से, आपको ईजी से एकदम बढ़िया से निकाल सकते हैं ना, ठीक है। अब देखते हैं सेकेंड वाला। सेकेंड वाला देखो क्या कह रहा है बच्चों, इसको नोट कर लेना। सेकेंड वाला क्या कह रहा है, सेकेंड वाला है देखो eight seven four five eight three six, ठीक है। इसको देखो क्या करेंगे ना, वीडियो लंबा हो रहा है, ठीक है, इसलिए आप घबराइएगा मत, ठीक है, क्योंकि पूरा एक्सरसाइज एक वीडियो में कंप्लीट करना कोई मामूली बात तो है नहीं ना, कि मामूली बात क्या, ठीक है, आसान है, लेकिन लंबा पड़ जाएगा वीडियो ना, बस यही दिक्कत है। अब देखो इसका कितना वन टेन हंड्रेड ना, फिर इसके बाद कितना है टेन थाउजेंड है ना, टेन थाउजेंड हो गया, फिर टेन थाउजेंड हो गया, फिर इसके बाद लाख, फिर टेन लाख, ठीक है ना, टेन लाख, वंस वंस टेन ना, इसके बाद हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लाख, फिर टेन लाख। इसको देखो क्या करेंगे, किसका निकालना, फोर का निकालना है। फोर कौन से प्लेस पे है, तो फोर इंटू पोजीशन वैल्यू, ठीक है, पोजीशन वैल्यू कितना है इसका, फोर इंटू पोजीशन वैल्यू कितना है, यहाँ पे देखो थाउजेंड है ना, टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड कितना जीरो, चार जीरो, ठीक है, फोर जीरो होता है। अब इसमें मल्टीप्लाई कर दें कितना आ जाएगा, यही आपका आंसर है, ठीक है। तो ऐसे हम इजी से अपना प्लेस वैल्यू आप अच्छी तरह से निकाल सकते हैं ना। अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है ना। आगे देखते हैं सेवन एट और नाइन टेन ना, सेवन एट नाइन और टेन ना। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन सेवन एट नाइन टेन में क्या क्या दिया है बच्चों, बहुत अच्छी तरह समझेंगे, ठीक है। क्योंकि जानते हैं हर एक्सरसाइज में जब स्टार्टिंग होता है तो बहुत छोटे से लास्ट में जाते जाते क्वेश्चन थोड़े क्या होते हैं, डिफ़िकल्ट हो जाते हैं ना, कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं, तो उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो बढ़िया से देखेंगे, बने रहिए, ठीक है। देखो क्या दिया है पहला, determine the product of the place value and two five in four five zero seven five eight ना। Determine the product of the place value of two five no, of two five in four five zero seven five eight no. क्या कर रहा है कि ये जो नंबर है ना बच्चों, इसी में जो दो दो फाइव जो दिखा दे रहे हैं, इन्हीं का हमको क्या निकालना है, दोनों फाइव का प्लेस वैल्यू निकालना है, और जो आएगा इन दोनों का प्लेस वैल्यू उसमें हम क्या करेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे ना। प्रोडक्ट ही है ना भैया, हाँ प्रोडक्ट है ना। इस प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, माइनस, मतलब सब्ट्रैक्शन, माइनस करना, ठीक है। अब सम अगर दिया होता, अगर सम होता तो ऐड करते, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो फर्स्ट है आपका पहला, तो ये जो नंबर दिया है ना बच्चों, इन दोनों का आप क्या कर लें, प्लेस वैल्यू निकाल लें अच्छी तरह। तो फाइव किस में है, टेंस में है, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी, और ये कितने पे है फाइव, फाइव कितने पे है वन टू थ्री फोर ना, कितने पे है टेन थाउजेंड में, तो ये कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड प्लेस पे है, ठीक है। फाइव कितने प्लेस पे है टेन थाउजेंड पे, और ये ये वाला फाइव कितने पे है फिफ्टी पे ना। तो इन दो जो नंबर आएंगे, ये जो यहाँ पे जो आएगा इसका देखो आ, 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 ठीक है, सही है ना, हम्म, बढ़िया। अब इन दोनों का जो प्लेस वैल्यू आया है, ये ये और ये, इन दोनों का क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो वो हमारा क्या निकल जाएगा, प्रोडक्ट निकल जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कि फिफ्टी इंटू कितना, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो इसमें देखो क्या है ना, पूरा मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, अब इसके बाद जितना जीरो बचा उसको काउंट कर लो, one two three four five, तो कितना है वन टू थ्री फोर फाइव, यही आपका क्या है आंसर है, ठीक है। ऐसे आप फटाफट निकाल लेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, दोनों प्लेस, दोनों नंबर्स का प्लेस वैल्यू निकाल लेंगे, कौन कौन से प्लेस पे है। उसके बाद जो आएगा उन दोनों को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वो प्रोडक्ट आपका मिल जाएगा, ठीक है। तो कितना है ये, आ, कितना है one two three four five no, twenty five lakhs, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब सेकंड वाला चलते हैं, समझ में आ गया होगा। सेकंड वाला देखते हैं।
सेकंड वाला है, क्या कह रहा है इसमें, determine the difference of the place value of two sevens ना। इन जो नंबर दिए हैं, इन दो नंबर में जो यहाँ देखो, यहाँ सेवन एक है, एक यहाँ देखो छुपा हुआ बैठा है, इन्हीं दो सेवन्स को क्या करेंगे, प्लेस वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद इनका डिफरेंस निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं सिक्स ना, फर्स्ट वाला था नहीं, वो सेवन वाला था, ठीक है, सॉरी ना, एट वाला देखते हैं ना, इसमें ना एट वाला है आपका। तो नंबर्स क्या है ना, पहले आप नंबर्स को नोट कर लो, seven eight three nine seven zero five, ठीक है। तो इसमें क्या है, सेवन्स का निकालना है, तो सर इस सेवन का निकाल लो और इस सेवन का निकाल लो प्लेस वैल्यू। तो इस सेवन का प्लेस वैल्यू कितना है, कितने पोजीशन पे है, हंड्रेड पोजीशन पे है, तो कितना होगा सेवन हंड्रेड, ठीक है। ये सेवन कितने पोजीशन पे है, one two three four five six no, कितने पे है, सिक्स, मतलब टेन लाख्स नो, ठीक है, ठीक है। कितने पे है, टेन लाख्स पे। देखो वन टेन हंड्रेड ना, फिर थाउजेंड टेन थाउजेंड, फिर लाख, फिर टेन लाख, ठीक है। तो कितना हो गया one two three four five six, ठीक है। तो कितना होगा one two three four five six, ठीक है। इसका प्लेस वैल्यू इस वाले का इतना आया, इसका इतना आया, ठीक है। अब क्या करना है, डिफरेंस निकालना है, मतलब माइनस करना है ना। तो जब भी बच्चों आप लोग डिफरेंस निकालिएगा तो लार्ज नंबर से स्मॉल वाले नंबर्स को माइनस करिएगा, ठीक है। माइनस वाले मतलब स्मॉल वाले नंबर से लार्ज वाले नंबर को माइनस नहीं करेंगे, ठीक है, ठीक है ना बच्चों, क्लियर। हमेशा बड़े वाले नंबर्स को छोटे नंबर से माइनस करेंगे जब डिफरेंस क्वेश्चन में आए तब, ठीक है। तो माइनस आता ही है ना, one two three four five six हो गया, ठीक है। तो यहाँ जीरो जीरो सेवन जीरो हो गया, जीरो हो गया, यहाँ कैरी जाएगा, टेन में से सेवन आया थ्री, यहाँ कितना बचा नाइन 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 सिक्स। ये हमारा फाइनल आंसर है। क्या डिफरेंस जब पूछे जाएगा तो आप क्या करेंगे, ऐसे इसको निकाल लेंगे ना, ठीक है। Six nine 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 three double zero zero zero, ten में से थ्री गया थ्री, नाइन नाइन नाइन, यहाँ बचा सिक्स, ठीक है। तो हमारा ये क्या है, डिफरेंस है, ये हमारा फाइनल आंसर है। इसके बाद देखते हैं नाइन वाला, नाइन वाला क्या है, ठीक है बच्चों, नाइन वाला देखते हैं, नाइन वाला क्या कह रहा है देखते हैं ना। Determine the difference between the place value and the face value of five in number ना। हमको क्या करना है इसमें कि फाइव जो है, फाइव ने बच्चों, फाइव का हमको प्लेस वैल्यू निकालना है और फेस वैल्यू निकालना है, और उसके बाद क्या कर देना है, उनका डिफरेंस बता देना है, ठीक है। तो जो नंबर दिया है क्या है भैया, सेवन एट ना, सेवन एट है, six five four three two one ना, ठीक है, ठीक है, seven eight six five four three two one. तो इस फाइव का ना क्या दिया है, देखो देखो यहाँ पे डिटरमाइन द डिफरेंस बिटवीन ना, बिटवीन है किसमें, place value and face value, ठीक है, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का कौन सा नंबर, फाइव का, तो इसमें फाइव नंबर कहाँ पे है, यहाँ पे है। तो इसी फाइव का हमको क्या निकालना है, प्लेस वैल्यू निकालना है और फेस वैल्यू निकालना है, ठीक है। उसके बाद इसका डिफरेंस निकाल लेना है, ठीक है। तो इस फाइव का देखो क्या होगा, प्लेस वैल्यू ना, place value of five is ना, इज कितना है, कितने वैल्यू पे है, कितने पोजीशन पे, वंस टेन हंड्रेड फिर थाउजेंड ना, ठीक है, टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड पे है, तो कितना हो गया फाइव इंटू टेन थाउजेंड, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे फाइव फोर टाइम्स जीरो, ठीक है, तो four times zero five four times zero, ठीक है। अब इसके बाद कितना है फाइव का ना, तो इसका फेस वैल्यू निकालना है बच्चों, जानते ही हैं किसी भी नंबर का फेस वैल्यू निकालेंगे जो जहाँ पे उसका वही रहेगा, ठीक है, ठीक है, जो ऐसा दिखाई दे रहा है वैसा ही रहेगा। Place value of face value of five is क्या होगा, फाइव ही होगा। अब इसका डिफरेंस पूछा है ना, तो डिफरेंस के लिए बड़े नंबर को आगे लिख देंगे, ठीक है, और ये इसको पीछे कर देंगे। तो टेन में से फाइव या फाइव, तो कितना है नाइन ना, यहाँ का नाइन, फिर यहाँ का नाइन, फिर यहाँ का नाइन, यहाँ बचा कितना फोर, तो ये हमारा ये डिफरेंस है फोर नाइन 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 फाइव, ठीक है। ये हमारा इसका क्या हुआ आंसर आया फाइनल, ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं ना बच्चों, ठीक है, बने रहिए वीडियो के साथ। अब देखते हैं टेंस वाला क्या कह रहा है, टेन वाला, which digit have the same ना, which digit have the same face value and place value in कितना जीरो ना सेवन एट ना, क्या दिया nine two zero seven eight six three four. इसका मतलब क्या हुआ कि इन नंबर्स में आपको ये बताना है वह नंबर कौन है कि जिसका प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू दोनों इक्वल है, बराबर है, सेम है, ठीक है, इन नंबर्स में देखिए। तो इस नंबर्स में प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू कौन सा ऐसा भैया नंबर है कि इसमें क्या होगा, बताओ बच्चों कि सेम होगा, बताइए ना, वीडियो पुश करिए, उसके बाद सोचिए और बताइए, सोचिए कौन सा होगा, ठीक है, ठीक है। देखो क्या होगा, nine two zero seven eight six three four, ठीक है। अब देखते हैं इसमें ऐसा नंबर है कौन सा ना, तो सबसे पहला ऐसा नंबर देखो फोर है, फर्स्ट ना, कौन है, फोर है, क्या, क्योंकि फोर का प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू कितना आएगा, कितना आएगा, फोर ही आएगा, और फेस वैल्यू कितना आएगा, फेस वैल्यू भी कितना आएगा, फोर ही आएगा। तो सबसे पहले फोर है, एंड देखो इसके बाद देयरफॉर ना सॉरी, ठीक है, जीरो का क्या हो जाएगा, जीरो का प्लेस वैल्यू जीरो ही रहेगा, क्योंकि जितने वैल्यू पे हैं वन टू थ्री फोर फाइव तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वही जीरो ही आएगा, और जीरो का फेस वैल्यू भी क्या आएगा, जीरो आएगा। तो वो नंबर कौन कौन से हैं, जीरो है और फोर है। ऐसे इसमें दो ही नंबर हैं जो फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू दोनों क्या हैं, सेम है, ठीक है। ठीक है, अब आगे देखते हैं इलेवन वाले को, इलेवन ट्वेल्व क्वेश्चन को। आई होप बहुत अच्छा लगा होगा समझ में, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, ये दिक्कत में आ सकता है, ठीक है। तो ठीक है, देखते हैं क्या करें, पूरा बताना ही पड़ेगा ना, ये तो फिर लेक्चर बड़ा हो जाएगा, कितना इसमें एक चैप्टर में कितना लेक्चर बढ़ाते चले ना, ठीक है। देखते हैं आगे क्या होगा, ठीक है बच्चों, जल्दी जल्दी करिए, जल्दी जल्दी, ठीक है। इलेवन और ट्वेल्व में क्या दिया है, ठीक है, ठीक है। इलेवन ट्वेल्व के बाद लास्ट है ना, उसमें हम कुछ और भी चीज़ देखेंगे। इसके बाद वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, ठीक है, तो बने रहिए, ठीक है। तो देखो इलेवन वाला क्या कहा है कि how many different, how many different three digit numbers can be formed use by using the digit zero two five ना, अब without repeating any digit in the numbers. आपको क्या करना है, इन्हीं तीन नंबर्स को लेकर आपको नंबर्स बनाने हैं ना, और ऐसा नंबर्स बनाना है जो रिपीट ना हो ना, रिपीट ना हो, ठीक है। तो ऐसे कौन कौन से नंबर बनेंगे इन्हीं तीन नंबर से ना, तो एक बार हमने इसको बताया भी था, ठीक है, जिसको आज हम लोग क्वेश्चन में भी देखेंगे कैसे इसको लगाएंगे, ठीक है, एक बार और, ठीक है। तो कौन सा नंबर दिया है, जीरो टू फाइव। तो सबसे पहले इन सबका, इन सबका निकाल लेंगे कि क्या क्या होगा ना। तो सबसे पहले है ना इलेवन वाला है, इलेवन का सॉल्यूशन है ना, इसमें हम मान लेते हैं ना, if zero is one placed ना, वन प्लेस, तो देन क्या होगा, वन प्लेस्ड, तो, तो जीरो लिखेंगे, टू फाइव लिखेंगे और जीरो लिखेंगे और फाइव टू लिखेंगे ना, दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों, जब हम ना व्हेन, जब जीरो को अगर हम वंस मान ले रहे बच्चों ना, वंस, तो टू और फाइव आगे होंगे, क्योंकि अगर जीरो को वंस मानेंगे, वंस टेन हंड्रेड, तो अगर जीरो को वंस मानेंगे तो ये दोनों आगे होंगे ना, और इसको फिर एक अगर मानेंगे तो फिर दोनों आगे होंगे, बस इनमें क्या होगा, इसमें भी चेंज हो जाएगा। एक बार क्या हो, ना, एक बार टू आगे हो और एक बार फाइव आगे हो, ठीक है, क्योंकि थ्री डिजिट का नंबर बनाना है और विदाउट रिपीटिंग बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका वंश निकाल लेंगे और इसका भी वंश निकाल लेंगे और इन दोनों नंबर को लिख लेंगे। अब इन्हीं दो नंबर में भी हम चेंज कर देंगे ना, पहले दो को आगे किए फाइव को पीछे, उसके बाद फाइव को आगे किए दो को पीछे ना, और जीरो जीरो हमेशा क्या रहेगा, वंश, ठीक है। अब इफ़ अब इफ़ मान लेते हैं टू ना, टू को मान लेते हैं वन प्लेस्ड ना, तो क्या हो जाएगा, तो टू हो जाएगा यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, और टू के बाद क्या हो जाएगा, क्या होगा बच्चों, ऐसा नंबर हो कि वो क्या हो, थ्री डिजिट का हो ना। देखो यहाँ पे क्या दिया है, how many different three digit number ना। तो देखो अगर हम यहाँ पे टू को वन मान ले रहे हैं तो एक में हम क्या लिखेंगे, जीरो फाइव लिखेंगे और एक में जीरो फाइव जीरो लिखेंगे ना, ऐसे लिखेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो कंडीशन क्या दिया है कि जो नंबर होना चाहिए थ्री डिजिट का नंबर होना चाहिए। यहाँ देखो टू ही डिजिट का नंबर मिला है, तो ये वाला नहीं होगा बच्चों, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ये नहीं होगा, सिर्फ ये होगा नो, फाइव जीरो टू। अब इसके बाद if if five is ones placed ना, तो फाइव अगर वन प्लेस ले रहे हैं तो फाइव का भी देखो वैसे ही होगा, तो फाइव लिए और क्या है? टू जीरो ना, और एक क्या लेंगे कि जीरो टू जीरो फाइव। अब इसमें देखो क्या है, जीरो आ गया, ये कौन सा टू डिजिट नंबर हो गया, लेकिन हमको थ्री डिजिट नंबर लाना है तो ये भी आपका नहीं होगा, सिर्फ यही होगा, ठीक है। तो वो जो नंबर हैं आपके कौन कौन से हैं, यही हैं, ठीक है। I hope अच्छी तरह समझ में आया होगा आपको नो। तो वो जो नंबर हैं यही हैं, ठीक है। और कौन से निकाल सकते हैं देख लो बच्चों एक बार और नो, two five zero two five zero दिया है ना, five two zero five two zero वो भी दिया है, two five zero two five zero दिया है, टू जीरो फाइव ये भी दिया ना। तो ये देखो थ्री डिजिट के जब जो नंबर हैं यही हैं, एक टू थ्री और फोर। तो ये जो नंबर हैं टू थ्री डिजिट के नंबर कौन कौन से होंगे, तो वो थ्री डिजिट के नंबर यही होंगे, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो ठीक है, चलते हैं आगे, देखते हैं क्या है ना। देखो ठीक है, I hope बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा कि जिसके आगे अगर जीरो हो जाएगा तो वो वाला नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि वो टू डिजिट नंबर हो जाएगा, थ्री डिजिट नंबर होगा नहीं, ठीक है। तो हमको यहाँ थ्री डिजिट नंबर बताना है, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे ट्वेल्व वाला क्या कह रहा है। ऐसे सेम इसका भी है ना, ट्वेल्व वाला भी क्या है, सेम है, लेकिन इसमें देखो दो कंडीशन है। पहले तो आपका जो जैसे बताए हैं ये आपका पहला कंडीशन है। सेकंड वाले में क्या कह रहा है कि सेकंड वाले में क्या कह रहा है वो ये कह रहा है कि नंबर्स आपस में क्या हो, रिपीट भी हो ना, तो ऐसे कितने नंबर बन सकते हैं। अगर नहीं रिपीट करना है, मतलब इसमें देखो ये दिया है कि repetition of digit three is not allowed और फिर repetition of digit is allowed, मतलब पहले वाले में नॉट अलाउड जो ये कंडीशन है ना, नॉट अलाउड है, और दूसरे वाले कंडीशन में क्या है, अलाउड है ना, कि आप इसको सेम नंबर ले सकते हैं ना, रिपीटिंग नंबर ले सकते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्व वाला देखते हैं, ट्वेल्व वाला क्या है, इसको अच्छी तरह नोट कर लीजिएगा। आई होप आप लोगों को बेहद अच्छी तरह से समझ में आया होगा, कि कोई दिक्कत हो आप लोग बताइएगा, ठीक है। तो ठीक है, चलते हैं आगे। आगे क्या है सिस्टम ना, तो सबसे पहला पहला है जब नॉट अलाउड है, नॉट वाला नंबर देखते हैं कितना है, कितना है जीरो सिक्स जीरो फोर ना, यही है। अब इसमें हम मान लेते हैं सिक्स को ना, if if six is one place ना, तो क्या होगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। सिक्स को वन प्लेस मानेंगे तो क्या लिखेंगे, जीरो फोर लिखेंगे, ठीक है। और एक क्या लिखेंगे, एक लिखेंगे सिक्स फोर जीरो ना, ठीक है। तो थ्री डिजिट का हमें नंबर बताना है, ठीक है। तो हमको थ्री डिजिट ही बताना है कि ऐसे पॉसिबल ना, ऐसे all all possible three digit number ना, ठीक है। तो हमको थ्री डिजिट का नंबर बताना है। यहाँ देखो टू डिजिट नंबर आ रहा है, ये आपका नहीं होगा, ठीक है। अब मान लेते हैं जीरो ना, if zero is one place, ठीक है। तो यहाँ zero one one place zero, अब इसको लिख सकते हैं सिक्स फोर ना, और क्या लिख सकते हैं फोर सिक्स जीरो, ठीक है। ये तो अलाउ है, ठीक है, इसमें देखो आ रहा है। अब मान लेते हैं फोर वाले पर ना, अब फोर वाले देखते हैं, फोर इज वन प्लेस ना, ये जो वन प्लेस कितना होगा इसका भैया ना, इसका देखो फोर है, <clears throat> ठीक है। तो फोर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर फोर हो गया वन प्लेस, इसके बाद जीरो सिक्स, ठीक है। अब फिर इसको भी लिख सकते हैं क्या कि जीरो सिक्स फोर, ठीक है। अब ये वाला तो नॉट अलाउड होगा क्योंकि यहाँ डबल नंबर पे है सिर्फ ना, तो ये नहीं है। तो वो कौन कौन से नंबर है थ्री डिजिट के, ये है, ये है, ये वाला और ये वाला, ठीक है। ऐसे हम इसको निकाल लेंगे, ठीक है, बढ़िया से, ठीक है। अब आगे देखते हैं रिपीटिंग वाला ना, रिपीटिंग वाले में देखते हैं कि रिपीट वाला कौन सा है, या फिर आप इसको निकाल करके आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक है।
कि कितने रिपीट करके नंबर बन सकते हैं और कौन-कौन से होते हैं, ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। बताएंगे ना बच्चों? ठीक है, प्रॉमिस, ठीक है, प्रॉमिस कर रहे हैं तो ठीक है, ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। इस क्वेश्चन को आप लोग लगा करके सेकंड जो है ट्वेल्व का सेकंड वाला, ये कमेंट में आप सेक्शन में बताइएगा, ज़रूर बताइएगा, प्रॉमिस बच्चों कर रहे हैं ना तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। थर्टीन वाला बहुत ही अच्छा भी है, आसान भी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी बच्चों ना। थर्टीन वाला देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अब में हमको भरना है ना, हमको फिल करना है, ठीक है। क्या दे रहा है? फिलिंग द ब्लैंक, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, हमेशा के लिए काम देगा, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है ना, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसको आपको बहुत अच्छी तरह नोट करना है और बहुत अच्छी तरह समझना है, ठीक है। और इसको लर्न किए रहेंगे तभी इसको समझ पाएंगे, ठीक है। देखो क्या कह रहा है पहला कि वन लाख is equal to कितना टेन थाउजेंड होगा ना। तो देखो बच्चों कि वन लाख में कितना जीरो होता है, फाइव जीरो होता है, ठीक है। वन लाख में कितना जीरो, फाइव जीरो। यहाँ देखो ऑलरेडी टेन थाउजेंड दिया है, टेन थाउजेंड दिया है पहले से ना। क्या दिया है, टेन थाउजेंड पहले से दिया है और हमको एक लाख वन लाख के इक्वल करना है ना। तो कितना कम है, देखो one two three four five, one two three four, मतलब कितना ज़्यादा ये है, एक जीरो ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम एक जीरो के लिए क्या लगा देंगे, टेन लगा देंगे। तो one lakh is equal to ten ten thousand ना, कितना, टेन टेन थाउजेंड। नहीं समझ आया, चलो एक बार और देख लो ना। यहाँ जितने जो दिए हैं ये भी कोई वैल्यू है ना, इनका भी कुछ वैल्यू है, ठीक है। तो हमको इस वैल्यू में इस वैल्यू में कन्वर्ट मतलब इक्वल करने के लिए कितना कम है ये ना, कि one lakh is equal to ten thousand है, तो इसमें कितना और नंबर कम है कि जो इसके बराबर हो जाएगा। तो कितना नंबर और नीड है आपको देखो, तो टेन थाउजेंड है, तो टेन थाउजेंड कितना, वन टू थ्री फोर, ठीक है। और यहाँ वन लाख दिया है, वन लाख में कितना है, one one two three four five, ठीक है। फोर दिया है पहले से ही ना, एक जीरो अगर और आ जाएगा इसमें तो क्या हो जाएगा, वो इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा ना, ठीक है, क्लियर। अब क्या दिया है, वन लाख दिया है, वन लाख में कितना थाउजेंड, तो थाउजेंड में कितना होता है जीरो भैया ना, ऐसे याद कर लेंगे तो आ जाएगा ना, ऐसे निकाल सकते हैं। देखो वन लाख में कितना होता है, फाइव जीरो होता है, थाउजेंड में कितना जीरो, थ्री जीरो, तो मतलब थ्री जीरो है, कितना जीरो और चाहिए, तो यहाँ पे अगर हमें दो जीरो और चाहिए तो हमारा वन लाख के बराबर हो जाएगा। तो कितना चाहिए हमें, सौ, तो यहाँ कितना हो जाएगा, सौ थाउजेंड, ठीक है। हम वन लाख हंड्रेड पूछा है ना, तो हंड्रेड कितना जीरो होता है भैया ना, देखो बच्चों वन हंड्रेड में जी डबल जीरो, यहाँ देखो कितना जीरो है, पाँच जीरो, मतलब डबल जीरो पहले से दिया है और हमें कितना चाहिए, थ्री जीरो और चाहिए। तो थ्री जीरो के लिए कितना होता है, ना, वन थाउजेंड ना, तो यहाँ कितना हो जाएगा वन थाउजेंड हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ कितना दिया, लाख दिया है ना, तो लाख दिया है, यहाँ पे कितना है टेन है, ठीक है, यहाँ कितना है टेन है, तो टेन के लिए कितना है टेन, हमें कितना जीरो और चाहिए कि हो जाएगा, तो हमें फोर जीरो और चाहिए, वन टू थ्री फोर, कितना zero one two three four. यहाँ जितना जीरो लेंगे यहाँ वन लिखना अनिवार्य है ना, यहाँ वन को राइट करना लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लिखेंगे तभी ना आप जीरो लेंगे कि आपका वो पोजीशन वैल्यू कितना होगा। तो यहाँ पे कितना फाइव है, मतलब टेन यहाँ पे दिया है ना, यहाँ देखो टेन दिया है, यहाँ पे और कितना हमें चाहिए फाइव दिया है, तो मतलब फाइव दिया है और हमारे पास टेन भी दिया है। ध्यान से देखो बच्चों ना, यहाँ जो दिया है जो ये वाला है, ठीक है बच्चों, वन लाख, वन लाख का ये है, और हमारा जो इक्वल की जो उधर दिया है टेन, यहाँ पे हमें टेन दिया है, तो हमें और कितने जीरोस चाहिए, हमें और फोर जीरोस चाहिए इसके इक्वल होने के लिए ना। One two three four five, one दिया है, one two three four five equal हो जाएगा ना, तो हमें कितना चाहिए फोर जीरो, तो यहाँ लिख देंगे कितना वन टू थ्री फोर, ठीक है, ऐसे। अब वन करोड़ में टेन लाख ना, अब वन करोड़ का चलते हैं, ठीक है, कि वन करोड़ में कितना होता है, ठीक है, वन करोड़ का, तो वन करोड़ में कितना zero, one two three four five six seven ना, one two three four five six seven, seven होता है ना वन करोड़ में सेवन, ठीक है। अब यहाँ कितना है टेन लाख, टेन लाख में कितना जीरो, टेन लाख में कितना जीरो, टेन मतलब टेन, लाख मतलब पाँच जीरो और, ठीक है, one two three four five एक जीरो, ठीक है। अब इसमें और इस नंबर में कंपेयर करिए ना, one two three four five six, one two three four five six seven, एक जीरो इसमें कम है, तो एक जीरो के लिए यहाँ पे क्या लगा देंगे टेन, तो वही टेन कहाँ लगेगा, यहाँ लग जाएगा, ठीक है। अब देखो वन करोड़ कितना लाख है ना, सिर्फ लाख है, ठीक है, तो लाख में कितना जीरो लेना होता है, लाख में भैया कितना जीरो है ना, one two three four five, ठीक है, फाइव होता है, इसमें कितना सेवन, हमें कितना और चाहिए हंड्रेड, डबल जीरो और चाहिए, तो हमारा क्या हो जाएगा कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ डबल के लिए क्या होगा hundred lakh is equal to one crore, ठीक है। तो वन करोड़ इज इक्वल टू कितना टेन लाख होता है ना, टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड देखो कितना दिया है ना, टेन थाउजेंड में देखो ये टेन हो गया, कितना जीरो वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर ना, कितना कम है तीन नंबर, मतलब वन थाउजेंड और अगर आ जाएगा तो हमारा वन करोड़ के इक्वल टू हो जाएगा। तो यहाँ कितना कर देंगे, वन थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही इसको हम लिखते जाएंगे, नोट करते जाएंगे, ठीक है। बहुत आसान है। अगर आपको ये लर्न है ना, प्लेस पोजीशन वैल्यू सबका अगर लर्न है तो आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। अब वन करोड़ में कितना थाउजेंड ना, तो थाउजेंड कितना जीरो होता है, तीन जीरो होता है, ठीक है, सब लोग जानते हैं। कितना जीरो कम है, one two three four five six seven ना, तीन जीरो है, मतलब चार जीरो हमें और चाहिए, फोर जीरो और हमें चाहिए। तो फोर जीरो कितना हो गया, टेन थाउजेंड। तो यहाँ लिख देंगे टेन थाउजेंड थाउजेंड ना, ठीक है। अब यहाँ वन करोड़ में हंड्रेड है, और हंड्रेड के लिए क्या करेंगे, हंड्रेड में अगर दिया है तो ना, तो हंड्रेड कितना कम है, हंड्रेड ये है, मान लो दो जीरो दिया है तो one two three four five six seven, दो जीरो मतलब फाइव जीरो हमें और लेना है ना, फाइव जीरो। तो फाइव जीरो यहाँ पे हम लगा देंगे, one two three four five, ठीक है। अब कितना है, वन करोड़, यहाँ सिर्फ टेन दिया है ना, यहाँ सिर्फ क्या दिया है, टेन दिया है। तो कितना हमें चाहिए बच्चों, देखो वन दिया ही है तो one two three four five six seven ना, तो मतलब सिक्स जीरो चाहिए, ठीक है, सिक्स जीरो बहुत बड़ा जीरो ना, one two three four five six, ठीक है। ऐसे इसको हम लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आप पोजीशन वैल्यू को अगर अच्छी तरह लर्न किए हैं तो इन सबको आसानी से लगा सकते हैं। तो आप लोग ठीक है, बहुत वीडियो वीडियो तो बहुत ज़्यादा अच्छा अच्छा क्या बहुत लंबा बन गया, ठीक है, ठीक है। तो चलते हैं अब अगले वीडियो में मिलेंगे, अगले लेक्चर में इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू सिस्टम को देखा जाएगा, ठीक है। और उसको अच्छी तरह उसको भी देखो बहुत तेज़ी से पढ़ाएंगे, ठीक है। आप पूरा डिटेल लिख करके नहीं बताएंगे, ठीक है। जैसे इसके पहले चल रहा था जितने लेक्चर पूरा डिटेल लिख करके एक एक चीज़ ना, एक एक चीज़ आगे भी बताएंगे, लेकिन वहाँ पे बढ़िया से लिखेंगे देंगे, वो नोट्स पे मिलेगा, ठीक है। इसका भी नोट्स मिलेगा ना, उसका नोट्स जो मिलेगा उसमें आपको डिटेल मिलेगा, लेकिन आपको सिर्फ समझाना मतलब कॉन्सेप्ट मतलब उसका हम बहुत अच्छे से बता देंगे, कुछ न्यूमेरिकल बताएंगे आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर इतना करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है, ठीक है। तो मिलते हैं, बाय बच्चों, बाय।